Good morning all of you, कैसे हो student, आशा करते हूँ कि घर पर आप सुरक्षित होंगे और बेटा स्वस्त होंगे, बेटा आज हम शुरू करने जा रहे हैं, अपने पुस्तक संचेन, संचेन ये बेटा नई पुस्तक, हमारे दूसरी पुस्तक है, इसको हम शुरू करने जा रहे हैं, इसका हम प पाठ दिये गए हैं, जिन मेंसे दो कट करवाए हुए हैं, कुलू कुमहार की उना कोटी, एक ये नहीं आएगा, एक मेरा चोटा सा पुस्तकाला, एक ये वाला भी नहीं आएगा, दो पाठ ये नहीं आएगे, और बाकि चारो के चारो बाठ आपके आएंगे इस पुस्तक में बेटा सिरफ छे ही है छे पाठ ही है और बेटा दो इसके कट है ठीक है बेटा हाँ जी और इस पुस्तक को बेटा जो आप जो आप ने ग्रैमर की कोपी अलग लगाई है या इसकी कोपी आपने अलग लगाई है इसकी कोपी एक पतली सी ही कोपी आप लगा लेना, जिसके अंदर इस संबंदित कोशन आंसर आपको लिखने होंगे, ठीक है बच्छों, चलो शुरू करते हैं हम, आज का, आज का हमारा पाठ है गिल्लू, आज का हमारा पाठ है गिल्लू, ये महा देवी वर्मा द्वारा रचित है, ये एक स संस्मरण गद्य रचना है, संस्मरण का अर्थ जानो, संस्मरण का अर्थ होता है कि किसी घटना को बार बार याद करना, यानि कि घटनाओं का लेख और महत पुरन जानकारी, जब लेखक या लेखी का द्वारा लिखी जाती है, या दी जाती है, तो वो संस्मरण कहलाता ह गद्या का मतलब यानि की रचना का मतलब होता है बेटा गद्य भाग जिसके अंदर आपके लेख कहानी और निबंद संस्मरण ये चीजे आ जाती है और काप्य खंड के अंतरगत हमेशा कवी दाएं और बेटा पत दोहे रचना इस परकार की चीजे आती हैं ठीक है बच्चो आओ शुरू करते हैं हम पाठ एक गिल्लू जो महा देवी वर्माद्वारा रचित है ये बेटा मैं इस पाठ के बारे में थोड़ी सी आपको भूमी का बदलाते हूं देखो बेटा महा देवी वर्माद्वारा रचित मेरा परिवार में से चैनित यानि की च पिलू एक संस्मन गध्य रचना है। इस रचना के माध्यम से लेखी का पशु पक्षियों की सवतंतरता उनके प्रती प्रेम, उनके प्रती सरंक्षन की भावना रखती है। और बेटा साथ में वो क्या बतलाती हैं कि जो उन्होंने अपने जानवर पाले हुए हैं, उनकी सुक्षम से सुक्षम घटना का भी वो वर्नल इस पाठ के अंदर कर रही हैं। और वो पशु पक्षियों को स्वच्छंद रहने की बात कहती हैं और इसी बात पर वो जोर देती हैं। चलो आओ हम शुरू करते हैं हमारा पाठ गिल्लू चलो बड़ा। सोन्जूही में आज एक पीली कली लगी है, इसे देखकर अनायास। अनायास ही उस चोटे जीव का समण हो आया। जो इस लटा के सघन देखो गटा जिस शब्द पर मैं जोर देकर बोल रही हूं। उसके उसके अर्थ मैं आपको बतला दूँगी हां जी। सघन हरीतिमा में छिप कर बैठा था और फिर मेरे निकट पहुंचते ही कंधे पर बूद कर मुझे चोका देता है। तब मुझे कली की खोज रहती थी पर आज उस लगू प्राण की खोज है। यहां पर क्यावत लाया है इस पहरे में महादेवी वर्मा ने कि उसके घर में एक सोन जूही की लता याने की बेल लगी हुई है और उस पर पीले रंग की कलियां खिलती है। और वो क्या देखती है अनायास याने की अचानक ही सगन, गहरी, हरितिमा याने की हरे रंग के पत्तों में छीपा बैठा कोई एकदम से कूद कर महादेवी वर्मा के कंधे को चूल लेता है और महादेवी वर्मा डर जाती है। हां जी, अब देखो बेटा, लगू प्राण एक शाब्द आया है लगू प्राण लगू प्राण यहां पर कोई है कि एक छोटा सा जीव है। अब देखिए छोटा सा जीव कौन है अब आपको आपके मन में ये जानने की इच्छा हो रही होगी छोटा जीव वो कौन है चाहू तो मैं अभी आपको बता सकते हूँ लेकिन नहीं अभी कहाने में सस्पेंस है बरंतु वह तो अब अब तक इस सोन जूही की जड में मिट्टी होकर मिल गया होगा कौन जाने स्वर्नि कली के बहाने वही मुझे चोकाने उपर आ गया हो अब वह महादेवी वर्मा क्या कहती है कि अभी तक तो वह सोन जूही की जड में मिट्टी हो गया होगा यानि कि मिट्टी में मिल गया होगा, उसकी मृत्यू हो चुकी है और वो मिट्टी में मिल गया होगा और वो ने जाने किस कली का रूप लेकर मेरे पास आएगा या मुझे वो चोंका देगा हाँ जी, परंतु वह तो अब तक इस सोन जूही की जड़ में मिट्टी हो गया होगा वो महादेवी वर्मा ये बात कहती है अचानक एट दिन सवेरे कमरे के बरांदे में आकर मैंने देखा देखो पहले घर ऐसे बने होते थे, ऐसे जैसे कमरे हैं और बाहर के और ब्रांदा होता था तो उसको ब्रांदा कहते हैं हम और उसके अंदर गमले गर रखे हुए होते थे दो कवे एक गमले के चारों और चोंचों से चुवा चुएवल जैसे खेल खेल रहे थे दो कवे गमलों के पास चोच मार मार कर ऐसे देख रहे थे कभी तो वो छुप जाते थे, कभी वो बाहर आ जाते थे तो महादेवी भर्मा ये कहती है कि ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे कोई छुपन छुपाई का खेल खेल रहे हूं यह काक भुशंडी भी विचित्र पक्षी है, काक भुशंडी के पिछे एक पिटा चोटी सी स्टोडी है मैं ज़्यादा गहरा ही में नहीं जाते हुए, मैं आपको बस इतना ही कहना चाहूंगी यह कववे के बारे में एक कहानी है, कि वह कववा किस परकार हमारे लिए समादृत और अनादृत होता है क्यों? क्योंकि कववे ने एक बार माता सीता के पैर पर चोट से घाव कर दिया था और शिरी राम से वो बचने के लिए तीनों लोकों में घूमा परन्तु उसे किसी ने भी शरण नहीं दी ठीक है बच्चो? हाँ जी, अब बेटा हम अपने चेप्टर की तरफ वापस आते हैं और इसमें क्या है कि वो क्या देखती है एक साथ कववा भी एक यानि की काक भुशंडी भी एक विचित्र प्राणी है एक साथ समादृत और अनादृत समादृत यानि की सम्मान पाने वाला अनादृत यानि की अनादर का भाव पाने वाला हाँजी, अति सम्मानित, अति अवमानित, यानि की उसके पास दोनों ही पक्षें, कभी तो उसको हम सम्मान की द्रिष्ठी से देखते हैं, हाँजी, हमारे बेचारे पुर्खे, अब देखना बेटा, यहाँ पर बात कलिए रोगी आपको, तो हमारे बेचारे पुर्खे ने गरुड के रूप में आ सकते हैं, ने मयूर के रूप में आ सकते हैं, ने हंस के रूप में आ सकते हैं, यानि कि हमारे जो पूर्वज हैं, वो ने तो मोर के रूप में आ रहे हैं, ने गरुड के रूप में आ रहे हैं, और ने ही हंस बनकर आ लहे हैं। अब देखें क्यों। उन्हें पित्री-पक्ष में हमें हम से कुछ पाने के लिए काक बन कर ली अवदिन होना पड़ा देखो यहां पर खेल होगी न कि पित्री-पक्ष क्या होता है जब बैटा पित्री पक्ष यानि कि बेटा शराद के जब दिनों होते हैं तब हमारे शास्त्रों का कहना है कि शराद के दिनों में हम जो भोजन करवाते हैं वो हमारे बुजुर्गों को जाता है तो उसमें क्या करते हैं कि उसमें ब्रामन को भोजन करवाया जाता है गाएं को पूरी और खीर दी जाती है और कवे को भी बेटा कागल निकाला जाता है और उसको भी पूरी और खीर का भोग लगाया जाता है कहते हैं यदि कव्वा जब तक नय उसको भोजन को अर्पित कर ले तब तक ये शराद बोल नहीं माने जाते तो इसलिए जब शराद के दिनों में जब कव्वे को इधर उदर देखा जाता है खोजा जाता है उसके लिए पूरी और बेटा खीर दी जाती है इतना ही नहीं हमारे दूरस्त प्रिये जनों को भी अपने आने का मधुसंदेज इसके करकश स्वर में ही देना पड़ता है दूसरी और हम कोवा और काव काव करने को अव मानना के अर्थ में ही परियुक्त करते हैं अब देखिए यदि हमारे घर किसी प्रियजन को आना है जब हमारे घर किसी प्रियजन को आना होता है तो कहते हैं न कववा बोल रहा है जरूर हमारे घर कोई ना कोई आया होगा तो इसलिए हम उसको उड़ा देते हैं कंकड मार कर या उसको आवाज करके उड़ा देते हैं तो कहने का भाव है कि हम उस स्थिती को अच्छा नहीं मानते मेरे काग पुराण के विवेचन में अचानक बाधा आन पड़ी क्योंकि गमले और दिवार की संधी में चिपे एक छोटे से जीव पर मेरी नजर रूख देए अभ देखो अभी तक तो महादेवी वर्मा क्या थी mining कवे की स्टोरी बतारे थी उसको समानित क्यों करते हैं और अपमानित क्यों करते हैं तो ये दोनु स्थितियां आपको clear हो गई हैं अब जब महादेवी वर्मा ने देखा कि दो कवे चुपन-चुपाई जैसा खेल खेल रहे हैं तो वो क्या करती हैं अब वो बाहर आती हैं और अब देखना उनको क्या जीज मिलती है हां जी क्योंकि गमले और दिवार की संधी में छिपे एक छोटे से जीब पर मेरी द्रिष्टी रूख गई अब बेटा दिवार और गमले के जो संधी यानि की बीच में जो गैप होता है जैसी ये दिवारे ये गमला बीच में गैप था वहाँ पर एक छोटा सा जीव महादेवी वर्मा को मिल जाता है और उनकी द्रिष्टी वहाँ पर चले जाती है अचानक जाकर देखा क्या देखा अब देखो सस्पेंस उठ रहा है गिलहरी का चोटा सा बच्चा वह देखो बेटा फिर उनको गिलहरी का एक चोटा सा बच्चा वहाँ पर मिलता है हाँ जी अब बेटा एक निट पहले में ये पहरा पूरा कर दू फिर आगे दुबारा से एक लाइन यहाँ पर जोड़ी जाएगी हाँ जी गिलहरी का चोटा सा बच्चा जो संभवत है घोसले से गिर पड़ा है और अब कोई उसे सुलब आहार खोज रगें है कि लहरी का एक चोटा सा बच्चा है और कोई सोचते हैं कि चोच मार कर किसी न किसी दर इस संधी में से यानि कि इस छेद से मैं यानि कि कोई उसको अपना आहार बना ले ऐसा सोचते है अब देखो बेटा यहाँ पर अब आपको पता लगा पहली लाइन में सोन जूही की बेल के निच्चे कौन माटी बन गया था और वो बेटा कली के तोर पर बाहर आया ठीक है बच्चों? हाँ जी इस लाइन को याद रखना आप हाँ जी अब देखो बेटा काक दव्य की चोंचों के दो घाव उस लगू प्राण के लिए बहुत थे आता है वह निच्चेस्ट साथ गमले से चिप्टा पड़ा था यानि कि अब यहाँ पर क्या कहते हैं कि काक दव्य काक दव्य काक दव्य यानि कि दो कव्य दो कव्य चोंच मार मार कर उसको बेटा घायल कर रहे थे कि वो उसके पास आ जाए लेकिन वो निच्चेस्ट यानि कि वो बिना कोई हरकत किये वो गमले के चिप्का हुआ पड़ था हां जी शबने कहा कोई की चौच का घाव लगने के बाद यह बच नहीं सकता अतै है इसे ऐसे ही रहने थे सबीने कहा कि अगर एक बार कोई की चौच का घाव लग जाता है तो वो जीव थीक नहीं हो पाता लेकिन महादेवी वर्मा का मन नहीं माना परंतु मन ही मन परंतु मन ही मन माना उसे होले से उठाकर कमरे में लाई फिर रोई से उसका रग्त पोंचा पोंच कर घावों पर पैंसिलीन का मरहम लगाया तो जैसे ही वो लेकर आए और उसके घाव उसके साफ किये और दवाई लगा दी गरूई की पतली बत्ते दूद में भीगो कर जैसे जैसे उनके नन्ने से मूँ में लगाई पर मूँ खुल ने सका और दूद की बूंदे दोनों तरफ धलक गई यानि कि उसकी स्थिती ऐसी थी कि वो दूद भी नहीं पी पा रहा था कई घंटे के उप्चार के उपरां उनके मुहों में एक बूंद पानी टपकाया जासका तीसरे दिन वह इतना अच्छा और बेटा स्वस्त हो गया कि मेरी उंगली अपने दोनों नन्ने पैरों से जगड कर पकड़ ली नीले काच के मोतियों जैसी आँखों से वो इधर पुधर देखने लग गया तीन चार मास में उसने बेटा रोएं उसके सघन रोएं आ गए और जब्बेदार उसकी पूँच आ गई और चंचल चम के लिए आँखें सब को विसमित करती थी क्यों कि सभी ने कह दिया था कि अब ये शायद ही बच पाएगा लेकिन वो पूरा ही हटा कटा हो गया था गिलहरी का बच्चा था उसकी जो बेटा पूँच थी वो भी भारी भारी हो गई थी और बहुत ही सुन्दर हो गया था हमने उसकी जाती वाचक संग्या को व्यक्ति वाचक का रूप दिया और इस परकार हम उसे गिलो कहकर बुलाने लग गए मैंने फूल रखने वाली एक हलकी डलिया में रूई बिच्छा कर उसे तार से खिड़की पर लटका दिया यानि कि एक टोकरी में खिड़की में उसको लटका दिया वही दो वर्ष गिलू का घर रहा यानि कि गिलू दो साल तक जीवीद रहा वहस्वियम हिला कर अपने घर को जुलता जुलाता और अपनी कांच के मन को जैसी आँखों से कमरे के वीतर और खिड़की से बाहर नय जाने क्या देखता रहता था परन्तु उसकी समझदारी और कारिय कलाव पर सबको ही आश्चारिय होता था ठीक है बेटा आज मैं आपको इतना ही करवाओंगी एक बार आप अपने आप इस चाप्टर को बेटा रीड कर लेना जितना मैंने आपको करवाया है ठीक है रचों और बेटा साथ के साथ रीड करोगे तो आपको याद होता जाएगा हांचे अब बेटे आप नौमी कक्षा में हो और इस साथ मी कक्षा में आपका एक चप्टर था वें जिसमें मोर मोर्नी की कहानी थी उसके अंदर तरह तरह के जीव जल्दू दिखायों हुए थे बेटा मोर मोर्नी दिखायों थी खरगोश दिखाया हुआ था, तो महादेवी वर्मा को जीव जन्तु पालने का बहुत अधिक्षव था, तो इस वज़े से उनके मन को बहुत ही खुशी होती थी, तो बेटा शैमंत में भी आपने एक चप्टर पढ़ा, इसी तरह का अभी नोमी कक्षा में एक चप्टर आया है, यह है संस्मरन, और बेटा इसमें बहुत ही सुंदर सुंदर प्यारी प्यारी घटनाएं घटी है, बेटा जानवरों के साथ बेटा, और बेटा उसका वर्नन आपको बखुबी इस पार्ट में करवाया जाएगा, और बेटा जब मैं आपको यह पार्ट करवाती हूँ, तो ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि सामने ही कोई चल चित्र चल रहा है चल चित्र चल रहा है यानि कि कोई एक फिल्म चल रही है और उसको आप इमेजिन करते जाओ तो बेटा पार्ट भूबो जल्दी आपको याद हो जाएगा ठीक है बचो? हाँ जी और पिटा घर पर रहो सुरक्षित रहो पिटा और पिटा स्वस्त रहो माता पिटा की आपसली पुझी धान्यवाद पिटा गोडब्लेस यू आयश्माद